नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NewZ World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा।
और आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। दिल्ली में किसान आंदोलन पिछले काफी समय से चल रहा है, लेकिन किसान आंदोलन को लेकर आज जो पूरे दिन में हुआ वो सबके लिए काफी चौंकाने वाला था। हालांकि वो जिंद में महापं-, खाप महापंचायत में फैसला जो लिया गया हो या फिर उसके बाद वहां पे राकेश टिकैत जब मौजूद थे तो स्टेज भी गिर गया था, जिसके हालांकि स्टेज गिरने के दौरान उन्हें कोई मामूली चोट भी नहीं आई। और उसके बाद Twitter पर जो हुआ वो काफी चर्चा का विषय बना हुआ है आज पूरे दिन में। बता दें, पॉप सिंगर Rihanna ने एक ट्वीट किया था किसान आंदोलन को लेकर, जिसमें उन्होंने लिखा था कि हमें इस पे बात करनी चाहिए। उसके बाद तो मानो ट्वीट्स की बाढ़ ही आ गई हो। बॉलीवुड सेलेब्स लगातार इस Rihanna को ट्वीट करके उन पर हमला कर रहे हैं। उसके बाद Kangana Ranaut ने भी उन्हें घेरा, अक्षय कुमार ने भी उनके खिलाफ ट्वीट किया, अजय देवगन, सुनील शेट्टी, तमाम बॉलीवुड ऐसे सितारे हैं जिन्होंने Rihanna के खिलाफ ट्वीट किया। तो प्रद्युमन, क्या आपको लगता है इस तरह से ट्वीट करने के कितना सही है? एक आंदोलन है, उसे हम सियासी आरोप प्रत्यारोप भी करते हैं और उसके बाद ट्वीट भी होते हैं, तो कितनी, किस हद तक ये सही है?
हम्म। बिल्कुल, जिस तरीके से आपने जानकारी दी, ऐसे में बहुत अहम हो जाता है इस चर्चा को आगे बढ़ाना और इस मुद्दे पर खास तौर पर बात करना, क्योंकि किसान आंदोलन लगातार 70 से ज़्यादा दिन यहाँ पर हो चुके हैं। 70 दिन से लगातार किसान आंदोलन चल रहा है, लेकिन जब अब देश के बाहर से लोग ट्वीट करते हैं तो ऐसे में स्थिति थोड़ी डामाडोल हो जाती है, ऐसे में माहौल बिगड़ने की कोशिश यहाँ पर लगातार हो जाती है। और अगर बाहर से ट्वीट इस तरीके के हमारे देश के लोगों के लिए किए जाएंगे तो ऐसे ट्वीट लगातार आएंगे जिससे जो माहौल होता है वो खराब हो जाता है। अजय देवगन की बात करते हैं, सुनील शेट्टी की बात करते हैं और ऐसे तमाम बड़े बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ हैं जो अब ट्वीट कर रहे हैं कि ऐसे बाहर का जो प्रोपेगेंडा है उसको नहीं चलने दिया जाएगा और किसान आंदोलन लगातार चल रहा है, लेकिन ऐसे में आपस में बातचीत करके उसका समझौता और उसका हल निकाला जाएगा।
जी।
लेकिन सबसे बड़ी बात यह हो जाती है कि जिस तरीके के यहाँ पर जो ट्वीट किए जा रहे हैं उस पर इतना ध्यान नहीं देना चाहिए, क्योंकि सोशल मीडिया पर अगर कुछ भी ट्रेंड करता है या कुछ भी वायरल होता है तो उसका जो रिजल्ट आता है वो बड़ा ही भयानक और बड़ी ही तेज़ी के साथ वो आता है।
जी।
सोशल मीडिया पर कोई भी एक, एक छोटी सी बात होती है वो बहुत बड़ा रूप ले लेती है, क्योंकि उस सोशल मीडिया पर लाखों करोड़ों लोग लगातार ऑनलाइन रहते हैं। ऐसे में जब इतने ट्वीट्स होंगे और इतना अपनी राय वहां पर रखी जाएगी तो राय के चलते जो सांप्रदायिक माहौल होता है वो खराब हो जाता है। ऐसे में लोगों से तो यही अपील रहती है कि इस तरीके की ट्वीट ना करें। सरकार भी यही अपील कर रही है कि बाहर से या फिर देश के लोग इस तरीके के ट्वीट ना करें।
जी।
सरकार किसान का मुद्दा है, ऐसे में वो लोग आपस में इसको सुलटा लेंगे। लेकिन जिस तरीके से आपने बताया कि अभी महापंचायत भी हुई है, ऐसे में मंच गिरा था, बिल्कुल मंच गिरा था, वो वीडियो भी वायरल हुआ था।
जी।
फिलहाल किसी को चोट नहीं लगी है, लेकिन लगातार महापंचायतों का दौर चल रहा है, पंचायत की जा रही है, क्योंकि गांव देहात में आज भी पंचायतें होती हैं। लेकिन आप कितने भी पढ़ लिख जाएं, गांव अगर आप जाते हैं, देहात क्षेत्र में जाते हैं, तो वहां पर पंचायतों का जो माहौल है वो आज भी है। एक पंच होते हैं और मतलब मेन तो वैसे कम से कम पांच पंच होते हैं, लेकिन एक पंच आजकल ज़माना बदल रहा है तो पंचों की जो संख्या है वो भी कम देखने को मिलती है, लेकिन पंचायत का जो समय है वो आज भी है। तो ऐसे में लगातार पंचायतें हो रही हैं, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, पंजाब, ये दौर देखने को मिल रहा है। किसान लगातार टीकरी बॉर्डर की बात करें, गाजीपुर बॉर्डर की बात करें, वहां पर एकत्रित हो रहे हैं और ऐसे में किसान आंदोलन को बल भी मिल रहा है। लेकिन अगर ऐसे माहौल में, क्योंकि माहौल कोई अच्छा इसको नहीं कहा जा सकता है, माहौल खराब है, लेकिन अगर ऐसे में बाहर के लोग इस पर ट्वीट करेंगे और इस तरीके का माहौल बनाने की कोशिश करेंगे तो स्थिति थोड़ी खराब होती नजर आ रही है।
जी जी जी, लेकिन जिस तरह से आपने महापंचायत का अभी जिक्र किया, तो क्या आज महापंचायत में जो फैसला लिया गया कि सरकार ये अपने तीनों बिलों को वापस ले, इससे पहले भी सरकार, किसान जो है, कई किसान संगठन हैं जो पिछले काफ़ी दो महीने से ज़्यादा हो गए हैं और इसी को लेकर आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन क्या आपको लगता है अब ये महापंचायत जो आज हुई उसके बाद जो फैसला लिया गया, क्या सरकार पर इसका कुछ असर पड़ेगा?
हम्म। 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 हम्म।
क्या सरकार कुछ विचार विमर्श करेगी कि उनको ये बिल वापस लेना चाहिए?
बिल्कुल, महापंचायत लगातार की जा रही है। किसान की जो संख्या है वो भी गाजीपुर बॉर्डर की बात करते हैं, टिकरी बॉर्डर की बात करते हैं, वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। ऐसे में किसान आंदोलन लगातार इतना जो आगे बढ़ता जा रहा है, क्योंकि किसान इस ये बात साफ तौर पर बोल चुके हैं, चाहे किसान नेता की बात करते हैं या किसी की भी बात करते हैं, तो उन्होंने साफ तौर पर ये बोल दिया है कि 2024 तक तो हम पीछे नहीं हटेंगे।
जी।
तो ऐसे में अगर यहाँ पर किसानों की गिरफ्तारी भी हुई है तो लगातार ये मांग भी की जा रही है कि कृषि कानून वापस लें और ऐसे में जिनकी गिरफ्तारी हुई है उनको तुरंत यहाँ पर रिहा किया जाना चाहिए। लेकिन एक तरफ ये भी बात कही जाती है कि प्रधानमंत्री हमारे हैं, हम प्रधानमंत्री का सिर नहीं झुकने देंगे, लेकिन दूसरी तरफ ये भी बात भी कही जाती है किसानों की तरफ से, किसान नेता की तरफ से कि जो बिल है वो वापस होना चाहिए और जो किसान हमारे जेल में है उनको तुरंत रिहा किया जाना चाहिए।
जी।
तो सबसे बड़ी बात ये हो जाती है कि आरोप प्रत्यारोप तो एक दूसरे के ऊपर चल रहे हैं। ऐसे में प्रधानमंत्री मोदी ये भी बोलते हैं कि एक फ़ोन कॉल की दूरी पर है, लेकिन अब ये देखने वाली बात है कि वो फ़ोन कॉल कब किसानों पर जाएगा, आखिरकार इसका हल कब निकलेगा, क्योंकि दो महीने से ज़्यादा का समय हो चुका है और ऐसे में अब सरकार का जो अड़ियल रवैया है उसमें थोड़ी कमी देखने को मिली है। तो ऐसे में किसान की भी जो जिद है वो यहाँ पर कमज़ोर होती हुई दिख रही है। ऐसे में राकेश टिकैत ये भी कह रहे हैं कि किसान आंदोलन कमज़ोर नहीं हुआ है, हमारी लड़ाई तो वैसे ही चली है, वैसे ही चलेगी, चाहे किसान कम हो चाहे किसान ज़्यादा हो। तो वो लड़ाई कमज़ोर नहीं हुई है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं स्थिति पहले से थोड़ी सी कमज़ोर हुई है छब्बीस जनवरी के बाद से, क्योंकि जो माहौल छब्बीस जनवरी को बना था। साथ ही साथ ये खबर भी सामने आई थी बीते दिन कि दीप सिद्धू समेत आठ लोगों के ऊपर इनाम भी दिल्ली पुलिस ने घोषित कर दिया है और ऐसे में इनाम एक लाख रुपए तक का बताया जा रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि दीप सिद्धू अभी तक पुलिस की गिरफ्त में नहीं आया है। वो बार बार Facebook पर लाइव आता है और अपनी बात यहाँ पर रखने की कोशिश करता है, लेकिन जिस तरीके की स्थिति यहाँ पर बनी हुई है, ऐसे में ये समझना बहुत जरूरी हो जाता है कि आखिरकार इसका हल किस तरीके से निकलेगा, कैसे इसका हल निकालना चाहिए, सरकार को क्या सोचना चाहिए और किसान नेताओं को क्या अपनी बात रखनी चाहिए। किसान से अगर हम बात करते हैं बॉर्डर पर जाके तो वो अ, साफ तौर पर यही बात कह देते हैं कि जब तक किसान का बिल वापस नहीं, जब तक घर वापसी नहीं। तो ऐसे में अब इतनी स्थिति भयावह हो चुकी है कि किसान अपनी जिद पर है और सरकार अपनी जिद पर है, तो ये वर्चस्व की लड़ाई जो होती है वो यहाँ पर देखने को मिलती है।
जी।
लेकिन अब ये समय बताएगा कि स्थिति क्या आगे निकलकर सामने आती है। बाहर के ट्वीट्स भी आ रहे हैं, बाहर के लोग ये बोल रहे हैं कि अन्नदाता को इस तरीके से परेशान नहीं किया जाना चाहिए, लेकिन अन्नदाता को कोई सरकार हमारी परेशान नहीं कर रही है, आप शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलन कर ही रहे हैं। लेकिन अगर बाहर के लोग इस तरीके की ट्वीट करते हैं तो स्थिति थोड़ी खराब हो जाती है।
जी, तो एक बार मैं फिर से Rihanna वाले ट्वीट का ही जिक्र करूंगी।
हम्म।
जैसे Rihanna ने ट्वीट किया, उसके बाद बॉलीवुड के सितारों के साथ साथ पॉलिटिकल नेता भी जो हैं वो ट्वीट लगातार कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
पीयूष गोयल ने भी कहा है कि ये अंतर्राष्ट्रीय साजिश का षड्यंत्र है, रचने की कोशिश की जा रही है भारत के खिलाफ।
हम्म। हम्म।
और तमाम नेता हैं, राहुल गांधी ने भी हालांकि ट्वीट किया, संबित पात्रा ने भी ट्वीट किया। हालांकि संबित पात्रा और राहुल गांधी के बीच तो एक दूसरे पर ही आरोप प्रत्यारोप का दौर भी जारी है। तो कितना ये सवाल उठता है कि आखिर कितना ये सही है, क्योंकि एक आंदोलन है। इससे पहले अगर मैं पीछे जाऊं तो सुशांत सिंह राजपूत का भी जो मामला था वो एक मामला था, लेकिन उसके बाद आरोप प्रत्यारोप, हम एक छोटे से एक मुद्दे को उठा के उतना बड़ा उसे कर देते हैं कि एक दूसरे पार्टियां ही एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप करने लगती हैं, ट्वीट्स करने लगती हैं।
हम्म।
तो किस हद तक ये सही है?
ऐसे में जो हुड़दंगी है उनके लिए कांग्रेस लगातार बेचैन होती जा रही है। अ, साफ तौर पर राहुल गांधी कई तरीके की बात करते हैं, कई तरीके के ट्वीट करते हैं। ऐसे में संबित पात्रा ने बीते दिन ये कह दिया कि राहुल गांधी चाहते हैं कि जहां आंदोलन हो रहा है वहां पर लड़ाई हो जाए। तो ये भी बहुत सोचने वाली बात हो जाती है कि हर मुद्दे पर राजनीति नहीं करनी चाहिए और यहाँ पर आरोप प्रत्यारोप ठीक है, मुद्दे पर चलते हैं, विपक्ष है, सवाल उठाएगा ही उठाएगा। लेकिन जब मुद्दा इस तरीके का चल रहा होता है जहाँ पर आंदोलन चल रहा है, तो ऐसे में जब अ, अभी बीते दिन ये भी देखने को मिला था कि विपक्ष अपना समर्थन देने के लिए खुद अ, आंदोलन स्थल पर पहुंच रहा था, मनीष सिसोदिया वहां पर पहुंचे, बात करने की कोशिश की, व्यवस्था वहां पर देखी।
जी।
तो 2022 की तैयारी का भी यहां पर जिक्र तो आता ही है, क्योंकि 2022 आने वाला विधानसभा चुनाव है, तो उसके चलते यहां पर कोशिश यही की जा रही है कि किसानों को साधा जाए, उनसे वोट बैंक जो होता है ना, वो अपना वोट बैंक बनाने की कोशिश यहां पर विपक्ष कर रहा है।
जी।
लेकिन बीजेपी का इसमें जो माइनस पॉइंट आ रहा है वो ये आ रहा है कि बीजेपी अगर कोशिश करती है, सरकार कोशिश करती है, तो एक बार विपक्ष का जो आ, वोट बैंक बनाने की कोशिश की जा रही है उस पर बिल्कुल ही एक तरीके से पाबंदी लग जाएगी।
जी।
तो ऐसे में जब प्रधानमंत्री मोदी ने ये चीज बोल दी थी कि एक फोन कॉल की दूरी पे है, तो विपक्ष अपने आप चुप बैठ गया था। लेकिन अब विपक्ष फिर से सवाल उठा रहा है।
जी।
अखिलेश यादव की बात करते हैं, राहुल गांधी की बात करते हैं, तो लगातार इस तरीके की बात कही जा रही है कि सर-, सरकार जो है वो सुन नहीं रही है, किसानों को मरने के लिए छोड़ा जा रहा है, तमाम तरीके के आरोप यहाँ पर लगाए जाते हैं। लेकिन अगर सरकार की हम बात करते हैं तो सरकार यही कह रही है कि बातचीत का दौर अभी फिर से शुरू होगा, उसमें कोई ना कोई हल जरूर निकलता हुआ दिखाई देगा। लेकिन जो हुड़दंगी थे 26 जनवरी के लिए, उनके लिए कोई माफी नहीं है। जो उन, उन्होंने किया है, जो स्थिति उन्होंने बनाई है, उसके लिए कोई भी यहाँ पर माफी नहीं है। ऐसे में सरकार और किसानों की ये बीच की बात है, तो इसको जल्दी से जल्दी निपटा लिया जाएगा।
जी, एक बार फिर से मैं 6 फरवरी का जिक्र करूंगी, जिस तरह से किसानों ने ऐलान किया है कि वो चक्का जाम करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
हालांकि आज सुबह राकेश टिकैत ने ये कहा था, कहा है कि वो चक्का जाम नहीं करेंगे, लेकिन सब सवाल यही है कि 26 जनवरी को भी ट्रैक्टर परेड निकालने के लिए राकेश टिकैत और किसान संगठनों ने ये कहा था कि हम शांतिपूर्ण तरीके से परेड निकालेंगे और कोई भी घटना या फिर हम शांतिपूर्ण तरीके से परेड निकालेंगे और हम इसे भंग नहीं करेंगे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन अब सवाल यही उठता है कि जो 26 जनवरी को हुआ, क्या वो फिर से 6 फरवरी को दोहराया जाएगा या फिर सुरक्षा जो है वो पूरी कर ली गई है?
जो 26 जनवरी को हुआ, जब भी यही वायदा किया गया था दिल्ली पुलिस से कि बड़े ही शांतिपूर्ण तरीके से ट्रैक्टर परेड निकाली जाएगी, लेकिन जो भी कुछ हुआ वो सबके सामने है, वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। अब 6 फरवरी की बात आती है तो राकेश टिकैत ने साफ चीज़ पर, साफ तौर पर ये चीज़ जाहिर कर दी है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा, चक्का जाम कुछ भी नहीं होगा, बड़े ही शांतिपूर्ण तरीके से कार्रवाई की जाएगी। लेकिन इस पर भरोसा कितना किया जा सके, ये सबसे बड़ा सवाल है। आखिरकार दिल्ली पुलिस इस पर भरोसा कैसे करे, क्योंकि ये भरोसा पहले भी 26 जनवरी को दिलाया गया था, लेकिन वो भरोसा तोड़ दिया गया। अब जब फिर से वादा किया जा रहा है, अब उस वादे पर दोबारा भरोसा नहीं किया जा सकता। तो इसलिए दिल्ली पुलिस लगातार सतर्क है। 15 लेयर की बैरिकेडिंग वहां पर कर दी गई है, सुरक्षा के पुख्ता इंतजामात है और ऐसे में किसान दिल्ली कूच ना करें उसके लिए 15 लेयर की बैरिकेडिंग बना दी गई है। और जिस तरीके का उन, उनकी रोकथाम के लिए जो व्यवस्था तैयार की गई है वो ऐसी है कि अगर ट्रैक्टर चढ़ने की आगे आने की कोशिश करेगा तो वहां पर कील लगी हुई है, कील से टायर पंचर हो जाएगा, तो ट्रैक्टर आगे नहीं जा पाएंगे। ऐसे में दिल्ली पुलिस इस बार कोई भी यहां पर कमी नहीं रख रही है कि जो 26 जनवरी को गलती हुई या स्थिति नहीं संभाल पाए वो अब 6 फरवरी को ना हो पाए, वो चीज ना दोहरा पाए। ऐसे में अब 6 फरवरी में ज्यादा दिन नहीं बचे हैं, तो सबसे बड़ी बात यह हो जाती है कि अब स्थिति को संभाला कैसे जाएगा, क्योंकि दिल्ली पुलिस जो काम कर रही है वो बेहतरीन है, पूरी सुरक्षा के इंतजामात यहां पर कर लिए गए हैं, क्योंकि 6 तारीख का भरोसा फिर से दिया जा रहा है। यह भरोसा 6 फरवरी को दे दिया है कि फिर से शांतिपूर्ण तरीके से निकाला जाएगा, चक्का जाम नहीं किया जाएगा। यह वादा पहले था, तोड़ दिया गया, अब वादे पे भरोसा नहीं है। तो दिल्ली पुलिस पूरी सतर्क है और पूरी कोशिश ये रहने वाली है कि 6 फरवरी को ऐसी स्थिति दोबारा ना पैदा हो।
तो जैसे 26 जनवरी की जो घटना हुई थी उसके बाद दीप सिद्धू एक ऐसा नाम है जो सबसे ज्यादा लाइमलाइट में आया था। दीप सिद्धू पर कई तरह के आरोप लगे थे। हालांकि अब आज सुबह एक खबर आई कि दीप सिद्धू पर इनाम भी घोषित कर दिया गया है।
हम्म।
तो क्योंकि वो 26 जनवरी के बाद से जब से लाइमलाइट में आया, पुलिस उसे नहीं ढूंढ पा रही है, वो फरार है।
हम्म।
तो क्या अब इनाम घोषित होने के बाद दीप सिद्धू को पुलिस पहुंच पाएगी दीप सिद्धू तक?
हम्म। दीप सिद्धू को लाओ 1 लाख पाओ, अब तो इस तरीके के जो ट्रेंड Twitter पर भी कर रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि गिरफ्तारी कब होगी, क्योंकि दीप सिद्धू का एक ऐसा नाम सामने आया था जहां पर दीप सिद्धू इस बात को बोलता है कि हमने जो अपने राइट्स हैं उसके आधार पर झंडा फहराया। लेकिन अगर आप इस तरीके की बात सुनते हैं तो आप ये भी समझिए कि इतनी जो एक बोल सकते हैं कि झंडा फहराने की ताकत कहाँ से आई, इतना सपोर्ट कहाँ से मिला, तो वो खुलासा होना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए उसको गिरफ्तार करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। इसलिए दिल्ली पुलिस ने उस पर 1 लाख रुपए का इनाम घोषित कर दिया। साथ ही साथ 7 लोग ऐसे और हैं जिन पर 1 लाख रुपए का इनाम यहाँ पर घोषित है। लेकिन अब देखने वाली बात यह है कि दिल्ली पुलिस इसको गिरफ्तार कब तक करती है, क्योंकि दिल्ली पुलिस बड़ी ही सतर्क पुलिस मानी जाती है जो ऐसे मामलों में सबसे पहले और सबसे जल्दी कार्रवाई करती है। दीप सिद्धू अगर गिरफ्तार होता है तो काफ़ी बड़े नामों के यहाँ पर जो है वो उजागर हो सकते हैं, क्योंकि दीप सिद्धू ने ये चीज़ बोली थी कि अगर मैंने अपना मुंह खोला तो बहुत लोगों को ले डूबूंगा। तो ये बात जाहिर कर देता है दीप सिद्धू अपने शब्दों से कि ऐसे बहुत से लोग हैं जो उसके पीछे इस जो षड्यंत्र है उसमें शामिल हैं। तो अगर दीप सिद्धू की गिरफ्तारी हो जाती है तो सबसे बड़ी बात यह है कि बहुत लोगों के नाम यहाँ पर सामने आ जाएंगे, तो बहुत खुलासे भी बहुत जल्दी हो जाएंगे। लेकिन अब बात करें 6 फरवरी की, तो 6 फरवरी ज़्यादा दूर नहीं है।
जी।
ऐसे में दिल्ली पुलिस के इंतजामात क्या हैं, किस तरीके से जो वादा दिया गया राकेश टिकैत की तरफ से वो पूरा कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, ये 6 फरवरी को पता लग जाएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहिए NewzWorld India के साथ। नमस्कार।